Computer operator इसमें करना क्या होता है, इसमें क्या काम किया जाता है, जो Computer operator होते हैं उनको क्या काम दिया जाता है, वो कौन सा काम करते हैं कंप्यूटर में। सो आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं और यहाँ पे हम डिस्कस भी करेंगे Computer operator की salary कितनी होती है, राइट। तो यहाँ पर मैंने Computer operator का काम किया है या फिर यूँ कहें मैं अभी भी Computer operator का ही काम करता हूँ। तो यहाँ पर अगर बात करें Computer operator की तो इसका क्या मतलब होता है, आपके मन में ये डाउट होगा। तो देखिए मैं आपको यहाँ पे बता दूं Computer operator का मतलब क्या होता है, उसके बाद Computer operator काम क्या करना होता है वो भी हम बताएंगे। तो देखिए आज से कुछ टाइम पहले ऐसे हुआ करता कि सारी चीज़ें जो है ऑफलाइन हुआ करती थी, लेकिन आज का दौर है कि सारी चीज़ें ऑनलाइन हो चुकी हैं। तो ऐसे में देखिए सारी चीज़ों को मेंटेन करने के लिए हमें कंप्यूटर की ज़रूरत होती है और इस कंप्यूटर को जो ही लोग ऑपरेट कर सकते हैं जिनको चलाना आता है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि Computer operator जो होता है उसको कंप्यूटर को चलाना होता है। अब आप देखिए किसी भी फील्ड में जाएंगे, आप किसी कॉलेज में जाएंगे, hospital में जाएंगे, यहाँ तक कि किसी सीएससी सेंटर में जाएंगे, यहाँ पर टिकट बुकिंग जितनी भी सारी सुविधाएं होती हैं वो सब कंप्यूटर के माध्यम से होती हैं। और यहाँ पर जो उसको ऑपरेट करता है यानी कि जो कंप्यूटर को चलाता है, सारी सुविधाओं का लाभ देता है या फिर यूँ कहें सारी सुविधाओं के बारे में जो है जो काम करता है उसको ही Computer operator कहा जाता है। अब यहाँ पे बात करें कि Computer operator, मान लीजिए आप कहीं कंप्यूटर की जॉब, Computer operator की जॉब देख रहे हो और आप करना चाहते हो, तो आपको वहाँ पे क्या करना होगा, क्या कुछ स्पेशल काम दिया जाएगा? तो देखिए ये डिपेंड करता है कि आप किस जगह पे काम कर रहे हैं। लाइक आप hospital में काम करेंगे तो वहाँ पे आपको अलग काम दिया जाएगा, और यहीं पे मान लीजिए आप किसी प्राइवेट कॉलेज में या फिर कॉलेज में या फिर सरकारी किसी दफ्तर में काम करोगे तो वहाँ पर जो काम है वो आपको अलग दिया जाएगा। और यहाँ पर देखिए जो काम होगा, जैसे मान लीजिए कोई जिस प्लेटफार्म पर आप काम करोगे तो वो हो सकता है कि आपको ऑनलाइन भी करना पड़े या फिर ऑफलाइन भी करना पड़े। कंप्यूटर में भी आपको कुछ चीज़ें ऑनलाइन करनी होती हैं, कुछ ऑफलाइन करनी होती हैं। जैसे कि मान लीजिए कभी-कभी कुछ काम ऐसे होते हैं जो कि केवल एम एस ऑफिस के जरिए किए जाते हैं। लाइक उस पर जैसे मान लीजिए कि आपका जो ऐसे एम एस वर्ड में आपको कुछ लेटर पैड में लेटर लिखना है या फिर कुछ लिखना है, या फिर मान के चलिए कि आपको एम एस एक्सेल में कुछ फाइल बनानी है तो आप वो कर सकते हो। लेकिन कुछ काम ऐसे होते हैं जो ऑनलाइन किए जाते हैं, जो कि सीधा जो है आपको डेटा एंट्री करनी होती है ऑनलाइन के माध्यम से। और इस पर आप कंप्लीट वीडियो चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में बताना। तो कहने का मतलब ये हुआ कि आप जिस भी फील्ड में काम करोगे उसी के हिसाब से आपको काम मिलेगा, लेकिन यहाँ पर आपको केवल जो है सॉफ्टवेयर से रिलेटेड ही काम मिलेगा, आपको हार्डवेयर से रिलेटेड काम नहीं करना होगा। तो Computer operator को जो है अलग-अलग जगह पे अलग-अलग काम करना पड़ सकता है और यहाँ पर आपका एम एस ऑफिस रिलेटेड ही काम होता है ज़्यादातर। और यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें ऐसे ही की हैं कि मैंने काफ़ी टाइम जो है नोटपैड पे काम किया है जहाँ पे कुछ करना नहीं होता था, मैंने एम एस वर्ड पे काम किया है, एम एस एक्सेल पे किया है, एम एस एक्सेस पे किया है, कुछ जैसे ईमेल भेजा है, तो ऐसे ही कुछ काम होते हैं। मतलब कंप्यूटर को आपको ऑपरेट करना होता है, चलाना होता है, बनाना बिगाड़ना नहीं होता है। तो यहाँ पर अगर बात करें कि Computer operator की salary कितनी होती है, तो देखिए जनरली ये डिपेंड करता है कि आप किस जगह पे काम करते हो। कहीं कहीं पर काफ़ी अच्छी salary होती है और कहीं कहीं पर जो कुछ नॉर्मल जो salary होती है वो एट से टेन के के आसपास होती है और ज़्यादा भी हो सकती है। तो आपकी salary कितनी है आप कमेंट सेक्शन में बताना। और Computer operator के बारे में और कुछ जानना चाहते हो आप तो कमेंट सेक्शन में बेझिझक पूछ सकते हो।
यहाँ पर मैं Computer operator का काम करता था और आज भी मैं करता हूँ। तो कंप्यूटर से रिलेटेड आप वीडियो और चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हो। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, आप देखते हैं Study and Tech YouTube channel. Thanks for watching. Vande Mataram.